किसान भाइयों, पिछले चार पाँच दिनों से संपूर्ण उत्तर भारत में सर्दी का सितम लगातार जारी है। ऐसे में बहुत सारे किसान भाइयों के फ़ोन कॉल्स और मैसेज आ रहे हैं कि सर हमारी सरसों की फ़सल में या कुछ एक किसानों का कहना है कि हमारी सब्ज़ी की फ़सल में पाले का अटैक हो गया है, अब क्या कुछ किया जाए जिससे कुछ हद तक नुकसान को कम किया जा सके। तो किसान भाइयों, यहाँ पे मैं आपको दो उपाय बताने वाला हूँ, उनमें से जो भी आपको अच्छा लगे आप उसको ट्राई कर सकते हैं। सौ परसेंट रिकवरी तो हालाँकि मैं नहीं कहूँगा कि हो जाएगी, लेकिन फिर भी बहुत कुछ हद तक आप अपनी फसल में होने वाले नुकसान को कम कर सकते हैं। इसके लिए आपको काम में लेना है 50 ग्राम ग्लूकोज प्रति टंकी, यानी जो आपकी डोलकी या नैपसेक स्प्रेयर जो है या टंकी, उसमें एक टंकी में 50 ग्राम ग्लूकोज डाल के आप स्प्रे करते हैं तो जो पाले से हुआ नुकसान है उसको आप भरपाई कर सकते हैं काफ़ी हद तक। इसके अलावा दूसरा जो तरीका है, देसी गाय का कच्चा दूध आपको मिल जाए और 500 सौ यानी आधा लीटर दूध प्रति टंकी के हिसाब से यूज़ करना है। आप चाहे सब्जी की फसल है, गेहूं है, सरसों है, चना है, किसी भी फसल में इसको डाल सकते हैं। जो नुकसान हुआ है पाले से उसकी भरपाई काफ़ी हद तक आप इसे कर पाएंगे। इसके अलावा किसान भाइयों, मैं आपको दो तीन तरीके और बता देता हूं जिनको यदि आप अपना लेते हैं तो आप अपनी फसलों में पाला मारने की संभावनाएं हैं उनको काफ़ी हद तक कम कर सकते हैं या अपनी फसल को बचा सकते हैं। जिसमें सबसे पहली जो ट्रिक है, आप यदि अपनी फसल में हल्की सिंचाई कर देते हैं तो पाला मारने की संभावनाएं काफ़ी हद तक घट जाती हैं। दूसरे नंबर पे आता है, याद आप यदि आप अपनी फसलों में एच टू एस ओ फोर यानी सल्फ्यूरिक अम्ल जीरो पॉइंट जीरो एक परसेंट का घोल बना करके यदि छिड़काव कर देते हैं तो भी पाला मारने की संभावनाएं काफ़ी हद तक घट जाती हैं। या फिर यदि आप अपने खेत के चारों ओर घास फूस इत्यादि को जला करके धुआं कर देते हैं तो वो धुआं अपने खेत के ऊपर एक आवरण बना लेगा, जिससे जो पाला मारने की संभावनाएं हैं वो भी घट जाती है। तो ये कुछ सामान्य सी ट्रिक है जिनको अपनाकर आप अपनी फसलों को पाले से बचा सकते हैं। अगर आपको ये जानकारी पसंद आए तो इसे लाइक और अन्य किसान साथियों के साथ जरूर शेयर करें ताकि किसी किसान भाई की फसल को पाले से नुकसान होने से बचाया जा सके। Thank you.